Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को छठ पूजा विधि बताऊंगा। छठ पूजा व्रत विधि चार हिस्सों में बांटी गई है। सबसे पहला नहाए खाए, दूसरा खरना, तीसरा शाम का अर्घ, चौथा सुबह का अर्घ। पहला नहाए खाए। छठ पूजा व्रत चार दिन तक किया जाता है। इसके पहले दिन नहाने खाने की विधि होती है, जिसमें व्यक्ति को घर की सफाई करके स्वयं को शुद्ध करके केवल शुद्ध शाकाहार भोजन ही ग्रहण करना चाहिए। दूसरा खरना। इसके दूसरे दिन खरना की विधि की जाती है। खरना में व्यक्ति को पूरे दिन का उपवास रखकर शाम के समय गन्ने का रस या गुड़ में बने हुए चावल की खीर को प्रसाद के रूप में खाना चाहिए। इस दिन बनी गुड़ की खीर बेहद पौष्टिक और स्वादिष्ट होती है। तीसरा शाम का अर्घ। तीसरे दिन सूर्य को पूरे दिन उपवास रखकर शाम के समय डूबते हुए सूर्य को अर्घ देने के लिए पूजा की सामग्रियों को लकड़ी के डाले में रखकर घाट पर ले जाना चाहिए। शाम के वक्त सूर्य को अर्घ देने के बाद घर आकर सारा सामान वैसे ही रख देना चाहिए। इस दिन रात के समय छठी माता के गीत गाने चाहिए और भजन कीर्तन करना चाहिए और व्रत कथा भी सुनानी चाहिए। चौथा सुबह का अर्घ। इसके बाद घर लौटकर अगले दिन यानी चौथे दिन सुबह सुबह सूर्य निकलने से पहले ही घाट कर घाट पर पहुंचकर उगते हुए सूर्य की पहली किरण को अर्घ देना चाहिए। इसके बाद घाट पर छठ माता को प्रणाम कर उनसे संतान रक्षा का वर मांगना चाहिए। अर्घ देने के बाद घर लौटकर सभी में प्रसाद का वितरण करना चाहिए तथा स्वयं भी प्रसाद ग्रहण करना चाहिए है। मान्यता है कि जो भी श्रद्धालु इस महाव्रत को निष्ठा भाव से विधि पूर्वक संपन्न करता है, वह संतान सुख से कभी अछूता नहीं रहता। इस महाव्रत के फलस्वरूप व्यक्ति को न केवल संतान की प्राप्ति होती है, बल्कि उसके सारे कष्ट भी समाप्त हो जाते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।